हम लाइफ में बहुत सारे गैजेट्स यूज़ करते हैं और जिनमें से power bank one of the most important में से एक होता है, स्पेशली जब कभी हम ट्रैवल कर रहे होते हैं। मैंने भी चार महीने पहले कुछ यही सोच के फ़िलिप्स का ये पावर बैंक लिया। उसके कुछ दिन बाद ही लॉकडाउन हो गया और मैं कहीं जा भी नहीं पाया। खैर, घर बैठे बैठे इन चार महीने में मैंने इस पावर बैंक पर सारे टेस्ट कर डाले और आज मैं इसी से जुड़े एक्सपीरियंस आपसे शेयर करने वाला हूँ। पावर बैंक के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है उसका बिल्ड, और इस पावर बैंक का बिल्ड काफ़ी अच्छा है। हार्ड प्लास्टिक के साथ इसका सरफेस थोड़ा रफ टेक्सचर वाला मिलता है। चारों एजेस में राउंड फिनिशिंग मिलती है। कॉम्पैक्ट साइज़ होने के कारण इसे कैरी करना भी काफ़ी ईजी है। टेन थाउजेंड एम एच की कैपेसिटी और लिथियम पॉलीमर बैटरी के साथ आता है ये पावर बैंक। चार एलईडी लाइट्स है इस पावर बैंक में, जिससे चार्ज परसेंटेज का पता चलता है। और इसमें जो मुझे इसका बेस्ट फीचर लगा वो है इसका डुअल इनपुट और dual output ports. Input ports में टाइप बी, टाइप सी दोनों ही अवेलेबल है। आउटपुट पोर्ट्स में पहला पोर्ट 2.1 एम्पियर का करंट आउटपुट देता है और दूसरा पोर्ट 1 एम्पियर का करंट आउटपुट देता है। मैंने इस पावर बैंक को चार्ज किया दोनों टाइप बी और टाइप सी पोर्ट से। टाइप बी पोर्ट से चार्ज करने के लिए मैंने यूज़ किया 5 वॉट का चार्जिंग अडाप्टर और इसमें मुझे लग गए छः घंटे दस मिनट पावर बैंक को फुल चार्ज करने में। टाइप सी पोर्ट से चार्ज करने के लिए मैंने यूज़ किए दो अडाप्टर्स, 15 वॉट का और 20 वॉट का। 15 वॉट का चार्जिंग अडाप्टर से पावर बैंक को फुल चार्ज करने के लिए मुझे लग गए चार घंटे पंद्रह मिनट। वहीं 20 वॉट के चार्जिंग अडाप्टर से फुल चार्ज करने में मुझे लग गए साढ़े तीन घंटे। अब बात करते हैं आउटपुट की। तो मैंने अपने वन प्लस फाइव टी को ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज किया टू पॉइंट वन एम्पियर वाले पोर्ट से और इसमें मुझे लग गए एक घंटे चालीस मिनट। और सेम टेस्ट मैंने किया वन एम्पियर वाले पोर्ट से तो मुझे लग गए दो घंटे बीस मिनट। पावर बैंक अगर फुल चार्ज हो तो इससे मैं दो बार अपने फ़ोन को कंप्लीट चार्ज कर पाता हूँ। इस पावर बैंक की जो बेस्ट चीज़ है मुझे दिखी वो है इसकी मल्टीपल इनपुट और आउटपुट पोर्ट्स और इसका कॉम्पैक्ट साइज़। और वैसे तो इसमें ख़ास कुछ खराबी नहीं है, लेकिन इसका पावर बटन काफ़ी कमज़ोर है। ज़्यादा हैंडलिंग करने के बाद इसका टायर पंचर हो जाता है। oh, no! मुझे इस पावर बैंक को रेट करना हो तो मैं इसे आउट ऑफ फाइव फोर पॉइंट फाइव दूंगा और मेरे तरफ से ये पावर बैंक रिकमेंडेड है। आप अपने एक्सपीरियंस, सजेशंस और सवाल मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे बिना किसी हिचकिचाहट के लाइक करें और मुझे मोटिवेट करें वो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दबाकर। इसी के साथ मैं लेता हूँ आपसे अलविदा। आप अपने और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद।